Hello everyone, welcome back to Magnet Brains, मैं हु स्वाती आपकी इंग्लिश एजुकेटर और Magnet Brains के इस प्लैटफॉर्म पे किंटर कार्डन से लेके क्लास 12 तक के सारे सब्जेक्ट्स जो हैं, उनका कॉंटेंट आपके लिए अवीलिबल है, जो की बेस्ट आप टीचर्स ने कुरेट करके रखा हुआ ह and this is not the entire good news, the news is कि ये सारा content आपके लिए free है, मतलब one or two chapters के बाद आपको किसी भी तरीके का paid subscription लेने की ज़र्वत नहीं, आप बस subscribe करें हमाई चैनल के साथ, उससे क्या होगा, कभी भी कोई भी जैसी नया chapter आता है, आपकी subjects आते हैं, आपको फटाक से पता चल जाएगा and you can be you know, the star of your class, क्योंकि आपको हर तरीके की clarity यहां magnet prince पे मिल जाएगी, not only that, ICSC books जो होती हैं, उनको भी हम देख रहे हैं, उनको भी हम cater कर रहे हैं, प्लस जो competitive exams होते हैं, like Olympiad की तयारी करनी हैं, अगर आपको NTSC, Z, NEET, यह सब जो है, यहां पे आपको हर चीज की तयारी कराई जाती है, तो यह एक लंबी सी good news के बाद, अब हम start करने वाले हैं, class 6 की engaging English book, जो की class, मतलब जो एक English literature book है, और इसका हम 16th unit अभी start करने वाले हैं, 16th unit एक chapter है, the name of the chapter is Bruno Goes Exploring, Bruno Goes Exploring, एक्चल में एक छोटा सा excerpt है, मतलब एक story का, एक main novel का एक छोटा सा part है, Bruno एक बच्चा है, जो सिर्फ nine years का है, और यह लोग जो हैं, अपने parents के साथ और अपनी sister के साथ Berlin में रहता है, वहाँ पे उनका एक बहुत बड़ा सा comfortable सा house है, लेकिन उसके बाद, जब Nazi Germany, मतलब हिटलर ने Germany को over take कर लिया था, उसके बाद क्या हुआ, वहाँ पे जितने भी Jews थे, उन लोगों का रहना बहुत मुश्किल हो गया था, तो उनको वहाँ से हटा दिया जाया था, concentration camps में रख दिया गया था, तब क्या हुआ, इसके जो father थे, Bruno के जो father थे, वो एक जर्मिन, मतलब नाजी Germany के official थे, मतलब वो जो है, वो यह सारी concentration camps तो गेरा लगाया करते थ और यहाँ पे, जहाँ पे नोने shift किया, वहाँ पे उनके घर से बहुत सारे concentration camps दिख रहे थे, जहाँ पे Bruno को जाना allowed नहीं था, अब आपको जो यह chapter बताया गया, उसमें एक छोटा सा part है, बट मैं आपको story का थोड़ा सा और बता देती हूँ, कि story में क्या होता है, Bruno जब ज explore करने जाता है, उसको मन करता है घर से बाहर जाने का, तो एक दिन वो ऐसी explore करने जाता है, और वहाँ जाके उसको कौन मिलता है, उसी की age का एक और बच्चा मिलता है, लेकिन वो बच्चा actual में कौन होता है, वो एक जिउव होता है, जो कि उन concentration camps में रह रहा होता है, मैंने आप निकाल देते हो और उसके बाद वहाँ पे वो रोज मिलने लग जाते हैं वो लोग बहुत अच्छे फ्रेंस बन जाते हैं और एक बार वो कहता है कि मुझे भी तुम्हारे कॉंसेंट्रीशन कैम्प में आना है और तब यह जो बच्चा है जो दूसरा बच्चा है वो उस कि उनको किस तरीके से टॉचर किया गया वो बहुत ज्यादा पेंफुल है तो उसका ही एक स्टोरी है यहाँ पे इफ यू वांट यू आपको बता रेते हूं यहाँ पे यह जो इनकी जो यहाँ पे बुक है इस बुक का नाम भी यहाँ पे है दो नेम ओफ द बुक इस स्ट्राइबड पैजामा इसलिए बिकास वो जो कॉंसेंट्रीशन कैम्प सोते थे वहाँ पे सब लोगों को एक तरीके से यूनिफॉर्म दी जाती थी ताकि उनको इसली आइदेंटिफाइ किया जा सके कि तुम जीओ हो तो इसलिए उन लोगों को स्ट्राइबड पैजाम जिसके बारे में बात हो रही है अब हम पहले इसके राइटर के बारे में पढ़ लेते हैं और देन वी विल सी ओवर्वीव और देन वी बिल स्टाट पिदार चाप्टर John Boyne, an Irish novelist, has authored several novels for adults and children तो इस चाप्टर के राइटर कौन है John Boyne जिन्होंने बचों के लिए और बढ़ों के लिए काफी सारी novels लिखी थी The Boy in the Striped Pajamas is his most famous book and was made into a film The Boy in the Striped Pajamas ये इनकी सबसे famous book थी प्लस इसके ओपर एक movie भी बनाएं गई Some of the other popular books he has written are The Thief of Time, Mutiny on the Bounty and The Second Child ये कुछ और books हैं जोनोंने लिखी थी तो आपको इसमें ये याद रखना है कि इनकी राइटर का नाम क्या है John Boyne प्लस आपको ये भी पता होना चाहिए कि ये एक Irish novelist थे जिन्होंने बहुत साई novels लिखी और इनकी जिस novel पर ये story बेस्ट है उसका नाम है The Boy in the Striped Pajamas आते हैं हम overview पर this passage and extract from the book The Boy in the Striped Pajamas is set during World War 2 in Nazi Germany इसको actually बोलो कैसे presence कते है नाजजी नाजजी हलका सा तर का sound भी आता है so ये जब World War 2 जो नाजजी जर्मनी इसलिए कहा गया है जब उसने overtake कर लिया था जर्मनी को उसके बार उसको नाजी जर्मनी कहते थे It is about a 9-year-old boy Bruno whose life changes completely when his family moves from the city of Berlin to the countryside तो ये एक 9 साल के बच्चे Bruno की कहानी है उसके बारे में बताया जाता है जब वो अपना Berlin में एक बहुत बड़ा सा comfortable घर छोड के वो सारी उसकी family के साथ जो है countryside में shift हो जाता है He is too young to realize that his father is a high ranking Nazi official who works in the dreaded Auschwitz concentration camp for Jews वो बहुत छोटा है तो उसके लिए ये समझना बहुत मुश्किल है कि उसके जो father है वो एक Nazi official है वो भी high rank के high rank Nazi official है जो concentration camp कौन से? Auschwitz concentration camp Jews के लिए जो लगाए गए है उनका पुरी responsibility है उनकी Auschwitz concentration camp जो है ये एक complex structure है around 40 concentration camps का जो की लगाए गए तो उस वक पॉलेंड में The book is about Bruno's friendship with a Jewish boy own age who lives in the camp और ये पूरी book है Bruno की friendship के बारे में जोसको एक दोस्त मिलता है उसी की age का लेकिन वो एक Jew होता है ये एक Nazi official है उसके फादर एक Nazi official है और जबकि जो उसका friend बनता है वो आप कह सकते हो like you know एक जो दुश्मन जो होते है उसको वो अपना दोस्त बनाता है क In this extract ये जो हमने इस chapter में जो पढ़ने वाले हम Bruno starts to settle down in his new home तो अब हमने इसमें जो पाट लिया है उसमें क्या है वो लोग बोरियन से आ चुके है और वो यहाँ पे settle down होने की कोशिश कर रहा है but lonely and bored लेकिन यहाँ उसके friends नहीं है तो वो काफी जादा अकेलापन महसूस कर र गाए he decides to explore his surroundings including the camp where he has been forbidden to go तो वो decide करता है कि वो अपने घर के आसपास थोड़ा से explore करेगा घूमने जाएगा देखेगा और वहाँ पे भी जाता है जहाँ उससे जाना सक्त मना है कौन सी जगा concentration camps nothing changed for quite a while at outwith अब यहाँ पे जो outwith बोला गया है outwith basically क्या है outwith जो है वो मतलब it is like a pun एक जो कित्रा लिया गया है जो ऑश्विट्स जो concentration camp है उन्हें outwith कहा गया हुआ है जहाँ पे juice के उपर बहुत जादा अत्याचार हुआ करते थे so nothing changed for quite a while at outwith तो यह जहाँ पे आ गये वहाँ पे कुछ जादा change नहीं हुआ bruno still had to put up with sister greater being less than friendly to him whenever she was in a bad mood so अब यह उन्हें क्या किया जैसे ऑश्विट्स concentration camp है जहाँ पे लोगों को उनके घर से हटा के रख दिया गया है तो इसके लिए उसका घर एक outwith था outwith क्यों था क्योंकि वह अपने घर में नहीं था he was somewhere out इसी लिए उसको outwith कहा गया है so bruno जो है उसको इस नहीं जगा पे आके भी बहुत जादा change नहीं रगा क्योंकि अभी वह उसकी जो sister है जिससे वह बिलकुल friendly नहीं थी मला उसकी sister उससे बिलकुल friendly थी और जब भी उसका mood off होता था तो bruno से बिलकुल अच्छा treat नहीं करती थी तो he has to put up with him and he still wished that he could go back to Berlin although the memories of that place were beginning to fade उसका बहुत मन था की बापस वो Berlin चले जाए बापस अपने पुराने घर चले जाए लेकिन अब क्या है वहां की यादें बहुत धुंदली पड़ती जा रही थी क्योंकि बहुत time होता जा रहा था the soldiers still come and went every day of the week holding meetings in father's office which was still out of bounds at all times and no exceptions so अभी भी जो soldiers थे क्योंकि उसके father जो थे वो एक high rank Nazi official थे तो बहुत साइ soldiers थे जो घर आते रहते थे जाते रहते थे meetings होती रहती थी और उन meetings में ना कोई आ सकता था ना कोई इसका part बन सकता था ना कोई सुन सकता था वहां पे और किसी के लिए कोई exception नहीं था मतलब सिफ उसके father और जो officials and that's it the servant still came and washed things and swept things and cooked things and clean things and took things away and kept their mouth shut unless they were spoken to और जो उनकी नौकर थे वो भी घर साफ कर रहे हैं, खाना बना रहे हैं, काम कर रहे हैं और जब तक उनसे कुछ बोलने को नहीं बोला जाए वो अपना मू बन रखा करते थे but then things changed, father decided it was time for the children to return to their studies and although it seemed ridiculous to Bruno that school should take place when there were only two students to teach both mother and father agreed that a tutor should come to the house everyday and fill their mornings and afternoons with lessons तो अब चीज़े बदाने लग गई, father ने डिसाइड किया कि इनके लिए पढ़ाई करना बहुत ज़रूरी है ठीके, अब Bruno को ये बहुत ही ज़ादा stupid लग रहा था, ridiculous लग रहा था उसको लगा दो बच्चों के लिए कोई school होता है क्या तब father लोगों ने decide किया था कि इनके लिए एक tutor को घर में बुलाया जाएगा mornings और afternoons जो होंगे वहाँ पे तब वो उनको पढ़ा दिया करेगा जो उनका tutor होगा वो इन दोनों बच्चों को पढ़ा दिया करेगा because they did not want कि इनकी studies किसी भी तरीके से effect हो a few mornings later a man called her lids rattled up the driveway on his bone shaker and it was time for school लगी अब कुछ mornings के बाद मतलब उनको वो लोग tutor धुंडा उन्होंने उन्हें tutor मिल गया और tutor का नाम था her lids lids उनका नाम था और her जो है basically German में mister को her कहते हैं तो एक man था जिसका नाम था Mr. Lids हम ऐसे ही बोल सकते हैं her lids ठीक है वो अपनी bone shaker bone shaker मतलब क्या है उस time के एक bicycle होती थी मतलब cycle एक bicycle होती थी उस पे वो जो है आई अब वो obviously bicycle चलती तो आवाज होती है तो it rattled up the driveway rattled का मतलब होता है shake up आवाज करना तक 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 से तो उस पूरे driveway में आवाज होई रोने अपनी गाड़ी पाक करी and finally उनका school फिर स्टार्ट हो गया her lids was a mystery to bruno although he was friendly enough most of the time never raising his hand to him like his old teacher in bolin had done something in his eyes made bruno feel there was anger inside him just waiting to get out अब वो यहां कह रहे हैं कि her lids mr lids थे वो bruno के लिए बहुत साथ mysterious थे मतलब bruno उनको समझ नहीं पा रहा था although most of the time वो बहुत friendly way में बात करते थे और वो bruno को मारते भी नहीं थे मतलब जो जो डॉरलिन में उसके पहले जो teacher थे school teacher वो उसको मारा करते थे लेकिन इन्होंने कभी उस पे हाथ भी नहीं उठाया लेकिन उसके बाद भी ऐसा लगता था उनकी आँखों के अंदर बहुत जादा गुसा दबा हुआ है जिसकी वज़े से मैं ब्रुनो को बहुत अजीब लगता था बस वो गुसा दबा हुआ है भी भी भाहर आ सकता है Her lids was particularly fond of history and geography while Bruno preferred reading and art अब उसके जो teacher थे उनको history and geography बहुत अच्छा लगता था जबकि Bruno जो था उसको art अच्छा लगता था या read करना अच्छा लगता था तो उन्होंने टीचर ने क्या का reading और art ये साही चीजें useless है तुम्हें क्या चाहिए social science की एक अच्छी understanding होनी अच्छी है आज के दुनिया में मतलब आज जिस तरीके का माहूर चल रहा है उसमें तुम्हारे बारे में पता होना चाहिए तुम्हें civics पता होना चाहिए बट आरेंट बुक्स important आस ब्रूनों ने कहा आप बोल रहे हो कि reading important नहीं बुक्स तो important होती है ना बुक्स about things that matter in the world of course explained her lids तो उन्होंने क्या बोला हाँ बुक्स बहुत important है लेकिन वो बुक्स जो आपको दुनिया के बारे में समझाए यह नहीं कि आप अपने खयालों में जी रहे हो परी कथा पढ़ रहे हो but not story books not books about things that never happened how much do you know of your history anyway young man उन्होंने बोला बुक्स पढ़नी important है लेकिन वो बुक्स जो आपको आपके बारे में समझाए story books पढ़ने का कोई मतलब नहीं है ऐसी books जो कभी ऐसी stories जहां जो कभी हुआ ही नहीं क्योंकि story books में क्या होता है it's all imaginative mostly तो वो बोल रहे हैं जो चीज कभी हुई भी नहीं उस चीज को पढ़ने का क्या मतलब है तुम अपनी history को कितना जानते हो बताओ तुम अपनी history के बारी में well I know I was born on April the 15th 1994 said Bruno तो Bruno ने बोला sorry 1934 तो Bruno ने बोला मेरी history मतलब मुझे पता है में April में पैदा हुआ था 15th April को 1934 में पैदा हुआ था not your own personal history मैं तुम से तुम्हारी history की बात कर रहा हूँ मतलब तुम्हारी personal history की बात नहीं कर रहा हूँ उसके teacher ने उसे interrupt किया I mean the history of who you are where you come from your family's heritage the fatherland उन्होंने बोला मैं तुम्हारी history की बारे में पूछ रहा हूँ मतलब तुम कौन हो तुम कहां से आए हो तुम्हारी family की heritage heritage मतलब क्या होता है the history and traditions of a country तुम्हारी family की traditions क्या है तुम्हारी family की history क्या है तुम्हारी fatherland की बारे में अब Bruno 9 साल का बच्चा था उसे समझ ही ने आया Bruno frowned मतलब frown मतलब ऐसे अपनी जो भवे कर लेते हैं हम उसे बोलते हैं frown करना उसे सोचा he was not entirely sure that father had any land उसका रगा fatherland मतलब जो land father का हो वो fatherland उसने सोचा मेरे father के पास कोई land है because although the house in Berlin was large and comfortable there was not very much garden space around it मेरे father का land उसने सोचा Berlin का घर था बड़ा था comfortable था तो इसमें garden space तो बहुत कम था तो fatherland तो छुटा हो गया and he was old enough to know that outwith did not belong to them despite all the land there और उसको ये भी पता था outwith मतलब जहां अभी वो जह रहे है वो कोई इतना बड़ा घर तो नहीं है और उसे ये भी मतलब है बहुत बड़ा लेकिन उसे ये पता है कि ये उनका नहीं है मतलब fatherland तो वोई Berlin वाला हुआ not very much तो according to the Berlin house उसनोंने अपनी teacher को क्या जवाब दिया नहीं ज़ादा तो fatherland नहीं है he admitted finally although I know quite a bit about the middle ages उसनों बड़ा मुझे मेरी family history के बारे में तो ज़ादा नहीं पता लेकिन मुझे middle ages के बारे में पता है I like stories about nights and adventures and exploring मुझे जो है मतलब जो nights होते हैं soldiers के बारे में मुझे adventures and exploring के बारे में पढ़ना बहुत अच्छा लगता है Harlot shook his head anxiously उसनोंने गुस्टे में अपना सर हिलाया और क्या का दें this is what I am here to change he said in a sinister voice उसनोंने बला मैं यहाँ पे यही बदलने आया हूँ और उनने एक बहुत evil आवाज में कहा मरलब ऐसा जैसे कि तुम्हें यह तक नहीं पता कि तुम कौन हो तो उनने बहुत ही ज़ादा evil wicked way में कहा तो get your head out of your story books and teach you more about where you come from about the great wrongs have been done to you उसने बोला मैं तुम्हें यही इसी लिए मैं यहाँ पे आया हूँ that he would finally be given an explanation for why they had all been forced to leave their comfortable home and come to this terrible place which must have been the greatest wrong ever committed to him in this short life Bruno सिफ 9 साल का बच्चा था उसके लिए उसके साथ जो गलत हुआ सबसे बड़ा जो गलत हुआ वो यह था कि उसके फादर ने एक comfortable सा बरलिन का घर छोड़ के वो उसको यहाँ पे लेके आगए तो उसने बोला अच्छा तो जैसे उसके टीचर ने बताया मैं तो मैं बताऊंगा तुम्हाँ साथ कितनी बड़ी बड़ी गलतियां हुई है यह तुम्हाँ साथ कितना गलत हुआ तब उसको लगा हाँ अब मुझे यह पता चलेगा कि फादर हमको बोलिन से लेके यह आउटवित में क्यों लेके आगए क्यों उसके साथ तो वही गलत हुआ था Sitting alone in his room a few days later Bruno started thinking about all the things he liked to do at home that he had not been able to do since he had come to out with तो अब एक दिन वो अपने रूम में अकेला बैठा हुआ था सोच रहा था जब वो बर्लिन में रहता था तो वो क्या क्या किया करता था जो वो अब यहां पे नहीं कर पा रहा है Most of them came about because he no longer had any friends to play with So उसमें सबस्यादा चीज़ क्या थी कि वो पहले अपने friends के साथ खेल पाता था He had done it all the time back in Berlin and that was exploring और वो बर्लिन में एक काम था जो पूरे टाइम किया करता था Even if उसके friends अगर उसके साथ नहीं होते थे और वो था exploring Explore करना When I was a child, Bruno said to himself I used to enjoy exploring, I have never really done any exploring here Perhaps it's time to start उसने बोला, अब 9 सार का बच्चा बोला है, जब मैं छोटा था तब मैं Berlin में कितना explore किया करता था, यहाँ चला जाता था, वहाँ चला जाता था, इदर घूमता था नई चीज़ें देखता था, जब से मैं यहाँ पर आया हूँ, मैंने तो कुछ भी explore नहीं किया I think it's time to start, अब मुझे start करना चाहिए Bruno jumped off his bed and rumished in his wardrobe for an overcoat and a pair of old boots Bruno जो था तुरंथ bed से उत्रा, और रमेश का मतलब क्या होता है, ऐसे से करके search करना, मतलब disorderly way में search करना तो उसने अपने wardrobe में खोला और फटा फटा ऐसे करके धुंडा, उसमें से एक overcoat निकाला overcoat मतलब जो एक लंबा सा coat होता है, जो आपके knees तक आता है और एक old pair of boots निकाले, the kind of clothes he thought a real explorer might wear and prepared to leave the house, तो उसको रखा है एक real explorer क्या पहनता है heavy sack coat पहनता है, वो coat और वो boots पहनता है तो उसने भी पहने और वो अपने घर से निकलने के लिए तयार हो गया For months now, Bruno had been looking out of his bedroom window at the garden and the bench with the block on it, the tall fence and the wooden telegraph poles and all the other things he had written to grandmother about in his most recent letter, तो जहाँ Berlin में वो वहाँ रहता था वहाँ उसके grandparents भी रहते थे, अब वो अपने grandparents को भी miss करता था लेकिन उन्हें letter लिखता था, तो अब क्या हुआ Bruno अपने घर की खिड़की से उसने month हो गए, महीने हो गए उसको यहाँ पर outfit में आई हुए, और वो वहाँ पर क्या-क्या रेखता है, एक garden है, जो उसकी जो bedroom की जो window है, वो किस चीज को face करती है, एक garden है, और उधर पर एक bench है, उस bench में कुछ plaque लगा हुआ है, प्लाक मतलब क्या होता है, an ornamental tablet to honor a person or an event, जैसे आप कहते हो कि यह जो chair है, यह इन्होंने बनाई है तो उस पर आप एक golden plate लगाते हो, उस plate पे कुछ लिखा हुआ है, लेकिन obviously वो उसके घर की खिड़की से पढ़ा नहीं जाता, तो वो रोस देखता था कि garden है, garden में एक जो है bench है, उस bench पे कुछ लिखा हुआ है, the tall fence और एक बहुत बड़ा सा fence है, मतलब पूरे जो तार का fence बनाया गया है और वो बहुत tall है, and the wooden telegraph poles, और wooden telegraph poles हैं वहाँ पे, और उसने यह सारी चीजें चिठियों में अपनी नानी को बताई थी and as often as he had washed the people, all the different kinds of people in their striped pajamas it had never really occurred to him to wonder what it was all about अब वहाँ से उसने बहुत सारी लोगों को देखा था मतलब अपनी खिड़की से उसने बहुत सारी लोगों को देखा था अलग-अलग तरीके के लोग होते थे, लेकिन उन सबने striped pajamas पहने थे ऐसे धारी-धारी वाले pajama पहने हुए थे और उसको कभी समझ में नहीं आया कि ये सब था क्या It was as if it were another city entirely the people all living and working together side by side with the house where he lived ऐसा लगता था कि जो घर में वो रह रहा रहा था और ये जो जहां पे striped pajamas वाले लोग थे वो एक ऐसा लगता था अलग ही city एक अलग ही दुनिया है वो लोग सब आपस में रहते थे, आपस में काम करते थे All the people in the camp wore the same clothes those pajamas and their striped clothes caps too अब वहां पे पूरे camp में जितने भी लोग थे वो एक ही जैसे कपड़े पहनते थे, सब striped pajamas पहनते थे प्लस उनके जो caps थे वो भी striped हुआ करते थे And all the people who wandered through his house wore uniforms with bright red and black arm bands and carried guns and always looked terribly stern और जितने भी लोग उसके घर के आसपास हुआ करते थे या उसके घर आया करते थे वो लोग हमेशा जो थे, एक दम bright red and black uniform पहना करते थे arm bands पहना करते थे, यहाँ पर उनके हाथ में guns होते थे और वो हमेशा बहुत ज़्यादा serious लगते थे As if it were all very important really and no one should think otherwise ऐसा तरह कि वो अपने आपके बारे में ये बताना चाहते हैं कि हम बहुत serious लोग हैं और हमाई बारे में कोई ऐसा वैसा ना सूचे What exactly was the difference? He wondered to himself And who decided which people wore the striped pajamas and which people wore the uniforms? तो उन्होंने बोला कि exactly जो लोग uniform पहने हुए हैं और जो लोग striped pajamas पहने हुए इन दोनों में difference क्या है? सब तो humans हैं कैसे पता चलता है कि striped pajamas किसको पहनने हो और soldier वाली uniform किसको पहननी है? इस question कि तो उन्होंने बहुट deep बात कही है वो यह कि जो nazis थे और जो jews थे उनमें क्या difference था? सब humans थे Like every creature is made by God only तो हम सब को तो भगवान नहीं बनाया था तो इनमें क्या difference था? कैसे आप बोल सकते हो कि jews उनको जीने का कोई हक नहीं है लेकि nazis को है So this is what it has like its deeper meaning is Of course sometimes the two groups mixed He had often seen the people from his side of the fence on the other side and it was clear that they were in charge Of course उसने बहुत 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 देखा था कि जो soldiers थे वो stride pyjamas वाली लोगों से मिलते थे और देख के आसानी से समझ में आ जाता था कि कौन किस पे हावी हो रहा है soldiers जो थे उन्होंने पुरा चार्ज लिया हुआ था वो stride pyjamas वाली लोगों को order दिया करते थे The pyjama people all jumped to attention whenever the soldiers approached and sometimes they fell to the ground and sometimes they did not even get up and had to be carried away instead एक 9 साल के बच्चे ने ये लिखा हुआ है तब आप ये समझोगे कितना innocently वोई चीज बोल रहा है जो pyjama people जो थे जैसे ये soldiers आते थे तो वो एकदम attention में खड़े हो जाते थे और कभी-कभी वो आते थे तो ये लोग जमीन पर गिर जाते थे और कभी-कभी ये उठ भी नी पाते थे वो लोग उनको घसीट हुए लेके जाते थे What does this mean? That they used to kill them They used to kill them वो बुलेट से fire करते थे या किसी भी तरीके से उनको मार देते थे और उसके बाद उनने carry करके हटाना पड़ता था वहां से It's funny that I have never wondered about these people Bruno thought Bruno ने सोचा ये बहुत अजीब बात है कि मैंने कभी इन लोगों के बारे में कुछ सोचा नहीं And it's funny that What do you think of all the times the soldiers go over there And he had seen He had even seen his father go over there on many occasions और सबसे अजीब बात ये है That when you think उन सारे time के बारे में कि उन्होंने इतने सारे soldiers को यहां जाते हुए देखा था Even उसने अपने father को भी वहां जाते हुए देखा था That none of the striped pajama people had ever been invited back to the house उन्हें सारे soldiers उनके camp में जाते हैं मेरे father भी जाते हैं लेकिन कभी वो हमारे घर क्यों नहीं आते उन्हें invite क्यों नहीं किया जाता Leaving the house, Bruno went round the back And looked up towards his own bedroom window तो जैसे उसने घर अपना छोड़ा तो उसने turn किया और उसका घर पीछे था और उसने अपनी bedroom की window देखी He looked as far to his right as he could see उसने एकदम right side ने पुरा turn हुआ और देखा जितना वो देख सकता था And the tall fence seemed to carry on in the sunlight And he was glad that it did Because it meant that he did not know what was up ahead And he could walk and find out And that was what exploration was all about after all अब वहाँ पे क्या हुआ जो tall fence था Seemed to carry on in the sunlight वो पुरा sunlight में एकदम जगमगा रहा था और उसको नहीं पता था ये fence कहा जा रहा है और उसको लगा यहीं तो मसा है क्योंकि यहीं तो exploration होता है जहाँ पे आपको जो नहीं पता आप उसको जानने की कोशिश करते हो Before heading off in that direction Though there was one final thing to investigate And that was the bench अब वो उस direction में जा रहा था लेकिन तभी उसको यादा है एक और चीश्थी टॉलफिंस तो उसने देख लिया लेकिन वो bench जिसमें प्लेक लगा हुआ था All these months he had been looking at it and staring at the plague from a distance and calling it the bench with the plague इतने महीनों से वो रोज उस bench को देखा करता था जिसमें वो plague लगा हुआ है और आज वो finally देख पाएगा कि वो है क्या But he still had no idea what is the plague लेकिन उसे अभी भी नहीं पता अब वो उसे bench दिख रही है लेकिन उसे अभी भी नहीं पता ये plague में लिखा क्या हुआ है But he still had no idea what it said Looking left and right to make sure that no one is coming उसने left right देखा और उसको जब समझ में आगया कि हाँ कोई मुझे देख नहीं रहा है कोई मुझे फॉलो नहीं कर रहा है He ran to it and squinted as he read the words वो दोरते हुआ उस bench पे गया और उसकी आखे उसकी squint हो गई जब वो उन words को पढ़ रहा था Squint कब होती है कोई चीज़ आप उसकी बहुत closely पढ़ते हो It was only a small bronze plague and Bruno read it quietly to himself तो वो सिफ एक bronze का प्लेग था उसमें जो कुछ लिखा था Bruno ने धीरे से खुद के लिए पढ़ा Presented on the occasion of the opening of He hesitated उसमें लिखा था ये जो bench है ये present की जारी है On the opening of Outwith Camp, he continued stumbling over a name as usual June 1940 उसमें लिखा हुआ था कि Outwith Camp के बनने पे ये जो bench है ये यहां लगाई जारी है उसमें date डिली हुई थी June 1940 He reached out and touched it for a moment and the bronze was very cold so he pulled his fingers away before taking a deep breath and beginning his journey So वो यहां कह रहा है कि उसने गया और उसने उस प्लेट को जो प्लेट लिखा हुआ था पूरा ब्रॉंस प्लेट को उसको तच किया लेकिन जैसी उसने तच किया वो बहुत जादा थंडा था उसने तुरंत अपना हाथ वापस खीच लिया और आगे अपनी जरनी को continue कर दिया ब्रॉंस तुरेट अगे पहुआ प्लेट को जरनी के पासे प्लेट को जो तो यह था वो एक चीज के बारे में सोच्णे की नहीं सोच्णे की कोशिश कर रहा था वो यह था कि उसके मदर और फार ने इस्ट्रिक्ली उसको बोला हुआ था कि यहाँ पे गल्ती से भी उसको या उन camps के पास नहीं जाना है चाहे कुछ भी हो जाए इस जगह पे आके आप किसी भी तरीके का exploration नहीं करोगे with no exceptions मतलब यहाँ पे यह नहीं होगा कि एक दिन चले गए, दो दिन चले गए, थोड़ी देर के लिए चले गए, किसी भी तरीके का exception नहीं मिलेगा लेकिन ब्रुनो उसके बाद भी चला गया So here, the first question is true or false? That is like the best thing, easiest Herr means sir in German क्या her का मतलब sir होता है sir या mister? Yes, that is true Bruno was very happy in outwith Bruno जो था, outwith मतलब जो उसका नया घर था वो वहाँ बहुत खुश था No, that is false Her lids felt that reading and art were important subjects as they helped one understand where one come from and who one was क्या her lids को लगता था की reading और जो you know reading और art ये important subjects है No, उन्हें लगता था history और geography civics ये important है So this is false Bruno thought that fatherland referred to house owned by his father Yes, उसे लगता था fatherland मतलब उतना land जो उसके father ने own किया हुआ है ये इसका answer हो जाएगा true Bruno thought that the great wrongs his teacher spoke about were the historical wrongs done to Germans Bruno को ये लगा था तो वो जो उसके teacher बोई थे तुम्हारे साथ जो इतना गलत हुआ है तो वो ये था कि उसके साथ गलत हुआ है या ये जो Germans के साथ गलत हुआ है So the answer is उसको ये बिलकुल नहीं लगता था कि Germans के साथ गलत हुआ है उसको लगता था जो मेरे साथ गलत हुआ है मुझे यहां लेके आ गए वो उनकी बात कर रहे है So this is false Bruno disliked reading about the Middle Ages Bruno को Middle Ages के बाए में पढ़ना अच्छा नहीं लगता था No that's false उसको Middle Ages के बाए में पढ़ना अच्छा लगता था The story is set against the backdrop of World War 2 World War 2 के time के जो backdrop पे ये story बनाई गई है Yes that is true ये रहे हमारे सारे answers Okay चलिए आगे बढ़ते हैं अब है answer the questions with reference to context He had done it all the time back in Berlin and that was exploring Toh question ये है Who is the person being referred to in these lines हम यहाँ पे किस की बात करें ही किस को बूला गया है So the person referred to in these lines is Bruno जो वहाँ पे मतला Berlin में वो पूरे time explore करता था कौन करता था Bruno करता था How was his life in Berlin different compared to being in Outwith Outwith की life के comparison में जो Berlin की life थी वो कैसे different थी At Outwith Bruno did not have anyone to play with Outwith में Bruno की पास खेलने के लिए कोई नहीं था He was all by himself वो केला था He did not have to go to school but had a private tutor who came to his house यहाँ वो school भी नहीं जा सकता था एक private tutor घराकियों से पढ़ाते थे He was ordered not to go exploring and never to go to the other side of the fence that separated his house from the camp उसको यहाँ पे का गया था कि आप किसी भी तरीकी की exploring नहीं करोगे और आप जो fence के दूसरे side नहीं जाओगे जो उसका घर और camp के बीच में एक fence था उसको छोड़के मिलब उसके अलावा आप कहीं पे भी नहीं जाओगे So you know this is how it was different How did he prepare himself for exploration? उसने अपने आपको exploration के लिए कैसे prepare किया? Bruno jumped off his bed and rummaged in his wardrobe for an overcoat and an old pair of boots तो Bruno ने जैसी सोचा कि उसे जाना है वो bed से कुदा और उसके उसने अपने कबर्ड में जल्दी से एक overcoat निकाला एक old pair of boots निकाले It was a kind of clothes he thought the real explorer might wear उसे लगता था ऐसे कपड़े एक real explorer पहनेगा Once he was dressed he prepared to leave his house एक बार उसने जब कपड़े पहन लिये तब उसने सोचा अब मैं घज से चला जाता हूँ He had often seen the people from his side of the fence on the other side of the fence and it was clear that they were in charge अब यहां second है कि वो हमेशा रेखता था कि जो यहां के लोग थे जो soldiers थे जब वो वहाँ जाते थे और उन striped pajamas वाली लोगों से मिलते थे तो अलग से समझ में आ जाता था कि soldiers जो थे वो superior थे वो charge में थे which two groups are being referred to here यहां पे कौन से दो groups के बारे में बात हो रही है The quoted lines refer to the groups of people whom Bruno saw at outwith Bruno जो है उन दो groups की बात करा है जिसको उन्होंने outwith में देखा था One was the group of people who lived in the camp and wore the same clothes the striped pajamas and cloth caps पहले वो लोग थे जो लोग camps में रहा करते थे और जो सब एक जैसे कपड़े पहना करते थे क्या striped pajamas और caps और मतलब यह cloth के कपड़े caps The other one was the group of people who wandered about in uniforms with bright red and black armbands and carried guns and always looked terribly stern और जो दूसरे लोग थे वो soldiers थे जो हमेशा जो थे bright red and black armbands थे उनके पास guns हुआ करती थे उनके पास और वो एकदम हमेशा बहुत stern रहते थे एकदम ऐसा लगता था serious हैं बहुत ज्यादा गुस्से में है How did the people on the other side behave in the presence of the people from his side तो people जो थे जो दूसरे side में थे मतलब जो लोग camps में रहते थे और जो लोग इतार रहते थे नों के behavior में क्या difference था मतलब वो लोग किस तरीके से behave किया करते थे the people on the other side of the fence all jump to attention मतलब जब soldiers जो थे वो camps में जाते थे तो वो जो camp में जो Jews थे वो कैसे react करते थे जैसी soldiers आते थे वो they used to all jump into attention मतलब वो एकदम से attention mode में खड़े हो जाते थे whenever the people from Bruno's side approached मतलब ये soldiers जब वहां जाते थे sometimes they fell to the ground and sometimes they did not even get up and had to be carried away instead कभी-कभी वो जमीन पे गिर जाते थे और कभी-कभी वो वापस उठ भी नहीं पाते थे उनको carry करना पड़ता था मतलब उन्हें घसीट के लेके जाना पड़ता था who do you think the two groups of people really were आपको क्या लगता है ये जो दो group of people थे वो actually में थे कौन the people in the pajamas were the Jews at the concentration camps in Auschwitz the people in uniform were the nazi soldiers and officers तो यहां हमें पता है हम तब से discuss कर रहे हैं कि जो pajamas थे पैजामा में जो लोग थे वो थे Jews और जो लोग soldiers थे वो थे Nazi soldiers the bronze was very cold to him so he pulled his fingers away before taking a deep breath beginning his journey what dad what did he touch where was it place so this is I what did he touch उसने क्या तच किया था वो कहां पे रखा हुआ था Bruno touched a small bronze plague उसने एक small bronze plague को तच किया था it was located on a bench वो एक bench पे लगा हुआ था just outside the fence surrounding the camp जो camp है उसकी just outside the fence वो bench लगी हुई थी what had been inscribed on the bronze मतलब वो जो bronze plague था उस पे क्या लिखा हुआ था what do you think it actually means था तुम्हें क्या रखता उसका मतलब क्या है the inscription on the plague red उस inscription पे क्या लिखा हुआ था presented on the occasion of the opening of outwith camp presented मतलब ये bench कब दी गई है outwith camp के बनने पे opening पे ये bench लगाई गई है कब लगाई गई है जून 1940 it actually marked the date of inauguration of one of the most famous concentration camps of the Nazi era the Auschwitz camp basically वो क्या बता रहा है कि जो Nazi का ये जो एक बहुत ज़ादा famous camp था Auschwitz camp जिसमें almost 40 concentration camps लगाई गई थे जहां पे juice को रखा गया था और बहुत ज़ादा जो है हर तरीके का अत्याचार किया जाता था वहां पे तो जब ये inaugurate हुआ था तब वो bench लगाई गई थी and that is what it meant what did he try not to think about as he began his journey why तो Bruno जब ये explore करने जा रहा था जब उसका मन था कि मैं fence के दूसरे साइट चला जाता हूं तब उसके दिमाग में एक बात बार बार आ रही थी जो वो नहीं याद करना चाह रहा था वो ये थी at the beginning of his journey Bruno tried to think about the countless occasions when he was told by both his parents that he was not allowed to walk anywhere near the fence or the camp जब अपने उसने journey start करी तो Bruno ने क्या try किया उसने ये try किया कि वो ये ना सोचे कि कितनी बार उसके parents ने उसको बोला है कि तुम fence के पास या fence के other side जहाँ camp है वहाँ नहीं जाओगे उसको बार बार ये बात याद आ रही थी लेकिन वो नहीं सुनना चाह रहा था he particularly tried to forget the warning that exploration was banned at outwith without any exception और बार बार उससे एक sentence याद आ रहा था कि कुछ भी हो जाए outwith में exploration मतलब allowed नहीं है without any exception मतलब कोई भी exception नहीं चलेगा तो यही बात उसे याद आ रही थी अब है think and answer why has the phrase with no exceptions been capitalized जो ये last three words है इस chapter में with no exceptions इन्हें capitalized करके क्यों लिखा गया है the use of capitalization by born is intended to emphasize the institutionalized nature of the prohibition against playing in that particular room basically ये जो capitalization boy ने किया है जो writer ने किया है उसमें वो क्या intention है उनका he wants to emphasize मतलब वो जो हैं वो emphasize करना चाहते हैं वो importance बताना चाहते हैं कि वहाँ पे खेलने के लिए जो मना किया गया था वो कितना ज्यादा important था no exceptions मतलब no exceptions what kind of boy do you think Bruno was आपको क्या लगता है Bruno कैसा लड़का था so Bruno is a very clever and adventurous young boy Bruno जो था वो इसकी जगा हम इसको was करते थे because question में was बोला है हमको so Bruno was a very clever and adventurous boy वो बहुत clever था चतुर था और बहुत adventurous था he longs for adventure अब हमने पूरा answer simple present में लिखा है तो अपन इसको रहन देते है he longs for adventure and thanks that in his new home he might find some new adventure तो उसको adventure का बहुत मन करता है मतलब उसको नए नए कुछ करामात करने का मन करता है उसको लगता है इधर पे इस नए जगा में उसको adventure के नए तरीके मिलेंगे he is a curious young boy and wants to roam about the new place he is also very naive वो एक curious लड़का है जो नही नही जगा पे जाना चाता है at the same time वो बहुत innocent है मतलब वो बहुत ज़्यादा naive है अब आते हैं हम vocabulary पार्ट में words often confuse मतलब यहाँ पे हम बात करें है some words are similar in spelling homographs की बात करें दो words जिनकी spelling same होती है लेकिन के meaning different होते हैं जैसे की Bruno needed some time to plan his you know expectation तो Bruno ने जो था उसको यहाँ पे some time he needed some time मतलब थोड़ा सा time certain amount of time his grandmother promised to come and visit him sometime अब यहाँ पे जो sometime लिखा हुआ है इसका मतलब क्या होता है उसकी grandmother ने उसको promise किया कि वो कभी आके मिलेंगी उसको sometime in the future sometimes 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 Bruno found his lessons with her let's very interesting कभी-कभी उसके tutor के साथ उसके जो lessons होते थे तो वो से बहुत interesting लगते थे अब यहाँ sometimes का मतलब है कभी-कभी यहाँ मतलब है sometime का मतलब है you know future में कभी और यहाँ sometime का मतलब होता है थोड़े time के लिए spelling सबकी सेम है लेकिन मीनिंग अलग-अलग हो गया so now here write the meanings of the following pairs of words and make sentences with them so let's start जैसे यहाँ पर है सबसे पहले occasion occasion का मतलब होता है कोई एक particular event तो उसका sentence है on one occasion I stayed up until two in the morning एक occasion जब था एक event था उसमें मैं सुबह दो बजे तक जगा था occasional का मतलब क्या होता है जो कभी-कभी किया जाता है occasionally मैं like you know occasionally मैं sweets खा लेती हूँ इस तरीके से I play the occasional game of tennis मतलब मैं कभी-कभी tennis खेल लेती हूँ अगर खेला गया तो imaginary imaginary का मतलब होता है ऐसी कोई चीज जो सिर्फ आपके imagination में exist करती है so example he talks to an imaginary friend वो एक imaginary friend से बात करता है अब है imaginative imaginative का मतलब होता है having or showing creativity or inventiveness तुम कितने imaginative हो इसका मतलब तुम कितने creative हो तुमारे अंदर कितने जादा innovations है so she is very hard working but not very imaginative वो बहुत जादा hard working है लेकिन उतनी imaginative नहीं है next is beside beside का मतलब होता है bagal में at the side next to for example she sat beside him during dinner dinner के time पे वो उसके bagal में बैठी हुई थी besides का मतलब होता है इसके अलावा मतलब I have no family besides my parents मेरी parents के अलावा मेरी कोई family नहीं है climatic climatic का मतलब होता है relating to climate like जैसे climatic conditions जो है वो अच्छी नहीं है so climatic का मतलब क्या होता है under certain climatic conditions desert locust increase in number मतलब कभी कभी कुछ climatic conditions ऐसी आ जाती है कि जो टिडड़े होते है locust मतलब होते है desert के जो टिड़े होते है बहुत जाता उनका number बढ़ जाता है climatic अब climatic का मतलब होता है final या ending जैसे climax बोलते हैं तो climatic the film's climatic scenes was so interesting उसके जो climax के scenes थे वो बहुत interesting थे next is disinterested or uninterested disinterested का मतलब होता है not having the mind or feelings engaged मतलब जाब जाब you are not interested to do something her father was so disinterested in his progress उसके father को बिलकुल भी interest नहीं था उसकी progress में कि वो कभी उसके school ही नहीं गए uninterested का मतलब होता है not interested in or concerned about something or someone आप किसी चीज के बारे में concerned हो या आप उसमें interested नहीं हो I was totally uninterested in boys मुझे तो boys में कोई interest नहीं था लेकिन disinterested जब बोलते हो तो आप क्या बताते हो कि उसको उस particular चीज में कोई interest नहीं था ठीक है अब आते हैं हम collocations collocations क्या होते हैं it is a group of two or more words जो हमेशा साथ में यूज किये जाते हैं जैसे कि with no exceptions या out of bounds या countless occasions अब यहां पे है complete the sentences with the correct collocations you may have to change the for like you know यहां पे जो है basically form this is not for this is form of some words तो पहला है जैसे है commit a crime make a difference commit a crime मतलब कोई crime करना make a difference मतलब किसी तरीके का change ले के आना take a chance मतलब कोई chance लेना realize my mistake realize my mistake का मतलब अपनी गलती का एहसास होना keep her promise का मतलब होता है अपना वादा कायम रखना रखना मतलब तो since the house was empty Bruno decided to dash surroundings क्योंकि घर खाली था तो Bruno ने क्या decide किया to commit a crime make a difference take a chance realize my mistake या keep her promise so the answer is to take a chance मतलब उसने सुचा मैं एक बार जा के देखता हूँ from an early age the young boy wanted to do something to make a difference in the lives of those who were less fortunate बच्चपन से ही वो कुछ ऐसा करना चाहता था जिससे जो लोग वहां रहते हैं जो लोग less fortunate है मतलब जो लोगों की किसमत उतनी अच्छी नहीं है उनके लिए उनकी लाइफ में कोई changes लेके आना उनके लिए जिन्देगी थोड़ी बहतर बना देना next है Bruno wondered whether the people in stride pajamas had dash for they were not allowed inside the house so Bruno ने बहुत सोचा की क्या ये जो लोग हैं जो stride pajamas में हैं have they committed a crime क्या उन्होंने कोई गलती किये जिसके वज़े से उन्हें हमारे घर में अंदर आना allowed नहीं है next is I realized my mistake and apologize to my friend मुझे मेरी गलती का एहसास हुआ और मैंने अपने friend से माफी मांग ली Shweta kept her promise to write to her sister every week from college तो Shweta ने एक promise किया था अपनी friend से कि वो हर week जो है एक letter लिखे की She kept her promise का मतलब होता है उसने अपना वादा रखा अब आते हैं abstract nouns abstract nouns क्या होते हैं when we talk about an idea when we talk about a feeling ऐसे चीज़ें जो अपने आप five senses से जो है महसूस नहीं कर सकते उन्हें हम abstract nouns कहते हैं so dash is usually the best part of life with no cares in the world तो child का हो जाता है childhood बच्चे का हो जाता है बच्चपन okay in dash of war heroes a memorial is to be built near the India gate in remembrance मतलब उनकी याद में हम जो है एक memorial बना रहे हैं so childhood and remembrance next is the convict was found guilty upon dash जो convict था मतलब जिस पे case चल रहा था investigation के बाद पता चला कि वही उसी ने गलती की थी तो investigate का हो जाएगा investigation I had a faint dash of my first holiday with my parents मेरे parents के साथ जो मेरा पहला holiday था उसकी मेरे के धुंदली सी memory है memory अपने आप में एक abstract noun ही है the dash of the rainbow in the evening sky was quite scenic so शाम के वक्त जो वो rainbow का appear का क्या हो जाएगा appearance appearance जो था वो बहुत beautiful था अब है compound nouns compound nouns मतलब क्या होते हैं जैसे कि मैंने यहाँ पे लिख दिया drive drive मतलब drive करना way मतलब रास्ता लेकिन अगर मैं drive way को साथ में लिख देती हूँ तो यहाँ पे हो जाता है यह एक particular जैसे payment होता है रास्ता जो होता है drive way जहाँ चलाया जाती है गाड़ी वो हो जाता है similarly अगर मैंने बोला hard मतलब होता है कड़क अगर मैंने लिखा work इसका मतलब होता है काम लेकिन अगर मैंने एक साथ लिख दिया इसको hard work तो इसको बोलते हैं महनती right इसमें तो दो words को मिला के जो आप words form करते हो express diseases by contaminating the food we consume housefly मतलब जो होती है मक्खी वो एक बहुत common pest है जिससे जो है चीजों पे मतलब गंद फैलती है और diseases होते हैं leaders and politicians with integrity and character set up benchmark for fellow party men and citizens वो leaders, वो politicians जो एक integrity और character के साथ काम करते हैं वो एक benchmark होते हैं benchmark मतलब वो एक जो है मतलब क्या बोलते हैं एक level create कर देते हैं कि आपको उन तक पहुँशना होता है next is education changes the dash of people education क्या change कर देता है mindset change कर देता है मतलब आपकी सोच बदल देता है the minister has a plan to overthrow the king minister ने एक plan किया मतलब जो मंत्री थे उसने एक plan किया कि कैसे king को overthrow कर दो मतलब उसकी जो है गदी हासल कर लो on the last day of the trek all the people dance around the campfire तो जब trek का आखरी दिन था तो सारे जितने भी लोग थे campfire मतलब जहां आग लगाई जाती है उसके आसपास सब लोग dance कर रहे थी अब हम आते हैं tenses में perfect and perfect continuous tenses look at these sentence great wrongs have been done to us अब यहां पर देखो have been done यह मैंने आपको बता रहे था have का मतलब होता है perfect और अगर been आ गया तो इसका मतलब होता है continuous have been done इसके साथ आता है verb का third form ओके तो यह हो गया अभी अब लेकिन एक और चीज है यहां पर verb का third form आये लेकिन ing आया क्या ing नहीं आया इसका मतलब यह continuous नहीं है और been जो यहां use हो रहा है यह main verb की तरह use हो रहा है तो यह हो गया आपका present perfect tense so great wrongs have been done लेकिन अगर जैसे अगर मैंने यहां पर कहा continuous में so I have been going यहां ing आगया तो वो continuous tense है he had asked his teacher sister not to misplace his books उसने अपनी sister से बोला था कि अपनी books को मतलब यह नो इधर उधर मत रख देना या घुमा मत देना so यह हो गया past perfect tense by this time next year I will have appeared for my final examinations next year इस time तक मैं अपने final exams के लिए appear कर चुकी होंगी so यहां पे हो गया I will have prepared future perfect tense अब यह जितने भी sentences यह perfect tense में as they indicate actions that are either already completed यह एक time के बाद complete हो जाएंगे लेकिन remember this thing perfect tense का मतलब होता है complete हो जाएंगे now look at these sentences she has been cooking all afternoon वो पूरी afternoon से खाना बना रही है और अभी भी बना ही रही है he had been dancing when the instructor walked in जब instructor अंदर आय था तब वो dance कर रहा था by this time next month I will have been studying in St. Mary's school for two years अगले महीने इस time तक मैं St. Mary's में दो महीने तक के लिए मतलब यूना दो साल से रह चुका होंगा मतलब आप बता रहे हो कि future में यह present है यह future है तो future की आप बात करो कि future के एक particular time पे आपने complete कर लिया होगा कोई एक particular time period इसे हम बोलते है future perfect continuous tense तो अब आपको करना किया यहां पे complete the sentences with the correct form of the given verbs डश your breakfast yet we have to leave for school immediately क्या तुम्हारा breakfast खतम हो चुका है तो इसका होजाएगा have you finished your breakfast yet Mary dashed to school with her arm in a sling since her accident so Mary का होजाएगा Mary has been going वो जा रही है जब से उसका accident हुआ है तब से वो एक हात में पट्टा लगा के जा रही है by this time next year I dashed books for 10 years अब देखो यहां पे क्या लिखा हुआ है अगले साल इस time तक मैं 10 साल से books बेचता रहूंगा बेच चुका मतलब you know I would have completed that so I will have been selling next is he dashed football all day ever since her summer vacations begin जब से उसकी गर्मियों की चुटियां लगिये वो पूदा दिन football खेलता रहता है so he has been playing football next is she has been living in Japan for quite some time now as far back as I can remember my grandfather had always woken up at 5 in the morning the teacher will have completed the math syllabus by next week and the last one is she has read through the letter and will do what it says अब है last pronunciation अब इसमें क्या है X का pronunciation अलग-अलग तरीके से होता है जैसे की explorer यहाँ पे कर का sound आदा है explorer X मतलब ऐसा explorer दूसरा होता है the sound होता है जैसे xylophone और third होता है जिसमें गर और जर का sound होता है लेकिन exist right तो हमको यहाँ जितने भी words दिया है उनको हमको categorize करना है तो जैसे यहाँ पे है X as in explorer जिसमें X और S का sound आता है तो हो गया extract texas fix और exterior जिसमें exist में जैसे गर जर का sound आ रहा है तो हो जाएगा exact exaggerate exam और example और यहाँ पे जैसे जैलोफोन जर का sound जिसमें आया है वो हो गया जैन्थोन जिनन जीनिया और जिरोक्स and here we are done with this chapter as well thank you so much for being with me इन सारे वीडियोस के लिए you can visit our website magnetbrains.com जहाँ पे आपको सिफ classlet करनी है as per your class subject subject के according topic और उसके बार आपका वीडियो स्टार्ट हो जाएगा and also don't forget that magnetbrains Hindi channel अब आपके लिए available है तो बिना जिजग बस subscribe कीजिए अपने friends के साथ share कीजिए और सारा content जो है आपको free में मिलेगा वो भी बहुत अच्छे तरीके से so thank you so much once again take care of yourself bye